非常的 저녁 by अधेraktion में लड़्डू गोपालजी बनाएंगे वाइट ग्रीन और ऑरेंज आज हम तिरंग़ ड्रेस बनाने वाले हैं यहाँ पर अपने लड़्डू गोपालजी के लिए और यहां पर लेंगे हम देखिए टैननुमबर की निडल्स तो आज की जो ड्रेस है वो बनाएंगे हम अपने दो और तीन नमबर लड़ो पाल जी के लिए दो और तीन के लिए टैन नमबर के हम यहाँ पर निडल्स यूज करेंगे और सबसे पहले देखे यह धाका ले लेंगे औरेंज और इसे हम फंदे डाल लेंगे 16 16 16 फंदे हम डाल लेते हैं फिर आपको दिखाते यह देकिए 16 फंदे हम यहाँ पर डाली है फंदे टाइट बिलकुल नहीं डाल ले है नहीं तो यह जो नाइक का बॉडर है टाइट हो जाएगा तो अब इसके हम दो वालाह यहां बना लेते दोनों साइड से उल्टि उल्टि साइड से बनाएंगे सीधा यह देखे आज इस तरह से लास्ट वाला फंदा बना लेंगे सीधा तो फर्स्ट रो हमने कम्प्लीट कर ली है अब इसके सेकंड रो बना लेते हैं और इसको भी हम उल्टा बनाएंगे ये फंदा ऐसे उतार लेंगे और पूरी सलाइस की उल्टी बना लेंगे आई कि दू सलाई हम कंप्लीट कर लिते ये देखे हैं हमने कंपुलीट कर ली है दोनों सैथ से उल्टी अब थरड रो में इसमें फंदे बढ़ा लेते इंदा ऐसे अतारेंगे और एक फंदा उल्टा दो फंदे ओ गए लेगे लिघ ध्यावर सत् स्पाव आदे डाल देंगे में अपनी साइड फंदा शीधा मुण लेँगे इस तरह से हम हर फंदे पर जाली डालेंगे। हर बार हमें धागा अपनी साइड लेकर आना है और फंदा सीधा बोन लेना है तो हर फंदे पर जाली आ जाएगी लास्ट के दो फंदों पर हम जाली नहीं डालेंगे वो हमें बटन पटी के बनाने है तो एक जाली हम यहां भी डालेते हैं जैसे हमने यहां पर दो फंदों के लास्ट वाला फंदा सीधा यह देखिए थर्ड रो हमने कंप्लीट कर ली है अब इसके फोर्ट रो बना लेते हैं यह फंदा ऐसे उतारेंगे और पूरी सलाई इसकी उल्टी बना लेंगे यह इसकी फोर्ट रो है और उल्टी साइड है तो यहाँ से इसको मुल्टा बनाते हैं कंप्लीट कर लेते हैं फंदे हमने बढ़ाए हैं यहाँ पर पहली बार तो यह फोर्ट रो देखिए उल्टी साइड से उल्टी ही बनेगी अब इसकी सीधी साइड पर आएंगे और फिप्त रो बनाएंगे तो धागा करेंगे पीछे यह फंदा सीधा तो देखिए हमने यहाँ पर इसकी चार सलाईयां बना ली है अब इसकी दो सलाईयां बना लेते हैं दूनों साइड से उल्टी उल्टी फिफ्त और शिफ्त रो यह फंदा ऐसे उतार लेंगे और पूरी सलाई इसकी उल्टी बना लेंगे यह देखे दो सलाई बना लेते हैं फिफ्थ और शिफ्थ रोव यह देखे च्छे सलाई हैं इसकी हमने कंप्लेट कर ली है अब सीधी साइड पर आ गए हैं और इसकी सेवंध रोव बना लेंगे और यहाँ पर हम दूसरी बार इसमें फंदे बढ़ाएंगे यह फंदा ऐसे दूसरी बार फिर एक फंदा इस तरह से बुन लेंगे फिर एक का दो बनाएंगे एक बार बुना और इसी दागे से इसको देखे इसी फंदे से दूसरी बार फिर एक बार और फिर यह फंदा एक का दो बनाएंगे एक फंदा छोड़ना है एक को हमें बढ़ाना है फिर एक और उल्टी side से इसकी 8th row बना लेंगे उल्टी तो ये 2 सलाइं बना लेतें फिर दिखाएँ ये देखेँ 8 सलाइं इसके हमने complete कर लिए है अब इसकी 2 सलाइं और बना लेतें दोनों side से उल्टी-उल्टी ये फंदाइ से उतार लेंगे और दो सलाईयां इसकी दोनों सैट से उल्टी उल्टी बनाएंगे नाइंध और टैंथ तो यह दो सलाईयां हम बना लेते हैं फिर आपको दिखाएंगे यह देखें दो सलाईयां हमने इसकी कम्प्लीट कर ली हैं बनाकर अब इसके हम टोटल दस सलाईया कम्प्लीट कर चुके हैं अब इसके ग्यारवी सलाई बना लेते हैं सीधी साइड से और फिर से फंदे बढ़ा लेते हैं तीसरी बार यह फंदा ऐसे उतार लिया एक फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे सिधे बना लेंगे एक दो तीन चार, टोटल पांच फंदे हो गए अब जो चटा फंदा इसको हम एक का दो बनाएंगे एक बार बुनेंगे और इसी फंदे को हम तूसरी बार बुन लेंगे फिर पांच फंदे सीधे एक दो तीन चार पांच और ये चटा फंदा एक का दो बना लेंगे फिर से पाँच फंदे एक दो तीन चार पाँच और ये छटा फंदा एक का दो ये देखिए फिर से पाँच फंदे एक दो तीन चार पाँच और फिर इस फंदे को एक का दो इस तरह से फंदे बढ़ाते वे हम इसकी इलेवन तरो कम्प्लेट कर लेते हैं उल्टी साइड से 12 रो तो यह दो सलाईयां कंप्लीट करने के बाद फिर दिखाते हैं देखें 12 सलाईयां इसके हमने बना ली है टोटल फंदे हमारे पास 48 है 48 फंदे और इसकी लेंट आपको दिखाते हैं देखिए प्रोपर सवाइंच है काफी है और इसको हम नहीं बनाएंगे अब यहां से ह हम इसके आगे पीछे का पार्ट और बाजू के फंदे अलग करेंगे तो 48 फंदों को हमें आपर डिवाइड करना है तो देखिए हमें कैसे करना है यह इसकी रो नंबर 13 होगी तेरवी सलाई देखिए अब इसको हम कैसे बनाएंगे यह फंदा ऐसे उतार लेंगे दो तीन चार पांच छे साथ और यह आठ आठ फंदे हमने आपर फ्रेंट साइड के बुन दिये अब बाजू के फंदों को हम घटाएंगे यहां पर हम नो फंदे बाजू के घटाएंगे अगर आपको यहां पर बाजू पूरी बनानी है तो आप इसके दो नंबर के लिए भी छे सालाइप बना लिए और तीन नंबर के लिए आठ आठ आप दो इन फंदों को हम घटा देंगे दो का एक किया, फंदे हमें आपर थोड़े से लूज घटाने हैं, एक फंदा कम हो गया, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और ये नो, तो देखें, नो फंदे हमने आपर बुन लिए, इस तरह से बाजू आएगी, अगर आपको यहीं पर फुल बाजू बना ली हैं, तो इन ही नो फंदों के आप बाजू बना लीजिए, दो नंबर के लिए फिर बता रही हूं, आपको छे सलाईयां, और तीन नंबर के लिए आठ सलाईयां, ये देखें, नो फंदे हमने कम कर लिए, अब बैक साइड के फं नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, चोदे फंदे हम यहां पर बैक साइड के बुनेंगे, अब दूसरी बाजू के फंदे हम घटा देंगे, नो फंदे, दो का एक किया, फंदा वापिस, एक फंदा कम हो गया, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और यह नो, नो फंदे हम ने आप पर यह बाजू के घटा लिए, अब दूसरी साइड के फंदे हम बुन लेंगे, यह फंदा ऐसे उतार लेंगे, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और लास्ट वाला फंदा, आठवा सीधा, तो देखें, इस तरह से बाजू हमने इसकी अलग कर दी है, अब इसकी बैक साइड से बनाएंगे यह सलाई, यह फंदा ऐसे उतार लेंगे, और दो फंदे हम बैक साइड से भी इसमें कम करेंगे, यह देखें, यहाँ पर एक फंदा यहाँ से लेंगे, एक यहाँ से, और इनको दो का एक बना देंगे, एक फंदा हम दूसरी बाजू के वहाँ पर कम करेंगे, दो फंदे हमारे यहाँ पर कम हो जाएंगे, यह देखें, यहाँ से और यहाँ से, तो दो का एक बना लिया, इस तरह से उल्टी साइड से पूरी उल्टी सलाई बना ली, यह देखें, बाजू अलग करने के बाद इसमें हमारे पास 28 फंदे बचे हैं, 28, अब इसके हम दो सलाईयां बना लेतें, यह फंदा ऐसे उतारे एक फंदा उल्टा, तो फंदे हो गए, और पूरी सलाई सीधी बना लेंगे, इसके दो सलाईयां बना लेते हैं, यह सीधी साइड से सीधी बनेगी, और उल्टी साइड से उल्टी, तो दो सलाईयां बनाने के बाद फिर दिखाते हैं, देखें, अब सीधी साइड पर आ ग यह दिखे पूरे डेड़ इंच है काफी है इसको हम और बड़ा नहीं बनाएंगे तो यहां से इसके घेरे के फंदे हम बढ़ा लेते हैं यह फंदा ऐसे उतारेंगे धाग अपनी साइड करेंगे और एक फंदा उल्टा दो फंदे हो गए अब धाग अपनी साइड रखके ही फंदा सीधा बुन लेंगे धाग अपनी साइड फंदा सीधा धाग अपनी साइड फंदा सीधा यह देखे इस तरह से हर बार धागे को अपनी साइड लेकर आना है और फंदा सीधा बुन लेना है तो यह पूरी सलाई कंप्लीट कर लेते हैं फंदे बढ़ाते हुए घेरे के लिए और उल्टी साइड से इसकी उल्टी सलाई बनाएंगे तो यह दो सलाई यहां पर लास्ट में देखे यह फंदा सीधा बनेगा एक सोरी उल्टा और लास्ट वाला फंदा सीधा तो इस तरह से बना लेते हैं यह देखे हमने सीधी साइड से इसमें फंदे बढ़ाए अब यह फंदा ऐसे उतार लेंगे, एक फंदा उल्टा धागा पीछे करके, पूरी सलाई हम सीधी बना लेते हैं, सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी, तो यह दो सलाई हम बना लेते हैं, फिर आपको हम दिखाएंगे, कि आगे हमें इसमें क्या करना है, किस इसकी बना चुके सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी ये फंदा ऐसे उतारेंगे एक फंदा उल्टा अब जैसे हमने फिर्स्ट बार फंदे बढ़ाये थे हर फंदे पर जाली इसी तरह से फंदे लेते हैं धाग अपनी side फंदा सीधा इस तरह से हर फंदे पर हमें जाली डाले नी है और उल्टी सपाइड से इसकी उल्टी सलाई तो ये दो सलाई यां हम इसकी बना लेते हैं इसी तरह से फिर आपको दिखाते हैं यह देखिए यहाँ पर हमने इसकी दो सलाई यहां बना लिए है पहली सलाई में हमने सीधी साइड से फंदे बढ़ाए हर फंदे पर फंदा और फिर उल्टी साइड से इसकी उल्टी सलाई और इसके बाद तीसरे फंदे को हम बून लेंगे, यह देखिए, डिजाइन थोड़ आशा द्यान से देखना है, बहुत ही सिंपल और आसान डिजाइन है, एक, दो, तीन, तीन फंदे हमने उतार लिये और चोथा फंदा हमने बून लिया, एक, दो, तीन, तीन फंदे उतार और चोथा फंदा बुन दिया इस तरह से हमें यही डिजाइन डालना है बस तीन फंदे उतार लेते हैं और चोथे फंदे को हम वाइट कलर से बुन लेंगे बस यह ध्यान रखना है देखे धागा लूज लेकर जाना है आगे की साइड जब भी धागा पास करें तो देखें इस तरह से ऐसे टाइट नहीं लेके जाना नहीं तो डिजय नहीं बन पाएगा जिकट जाएगा शिकुर जाएगा बिलकूल नॉर्ब हांद से इस तरह सेTalk को इसक को बुनना है । अब देखें जो दो वाइट है इसको बहु पर वाइट से बनाएं गए दो और ये फंद। यहां पर वाइट है हो गेट मोई हूं और एक फंदा होगा i document is grupo 6akah लेकश हो डिक आप देखें जो वाइट है एक इसे सायडे वाला और सी डोनों फंदों को उनले बना करेंगे झाहें गर इस तूअ यह तीन फंदें उंलिट हो जाएंगे एक सायगों हो दो को यह फंदा ऐसे उतार लीग कर दकिए टीन फंदें यह और जो ऩ्रेंटर ज् venture वाला फंद संधर इस को आमना इस उतार लेना है center वाले फंदे को फिर देखिए एक दो तीन ये फंद ऐसे ही उतार लेंगे एक दो तीन फिर ये फंद ऐसे उतार लेंगे एक दो तीन इस तरह से हम यह पूरी सलाई बना कर इसकी complete कर लेते हैं ये देखे हमने दो सलाईयां बना लिया है वाइट कलर लगाने के बाद अब ये पूरी सलाई हम वाइट कलर से बनाएंगे ये फंदा ऐसे उतार लिया और पूरी सलाई हमें सीधी बनानी है यह इसकी थर्ड रो है, वाइट कलर से, पूरी सलाई हम सीधी बना लेते हैं, फिर उल्टी साइड से उल्टी, यह फंदा भी बुन लेंगे, देखिए, यह फंदा भी हमें बुन लेना है, अब इसी तरह से इसके हम चार सलाईया बनाएंगे वाइट कलर से, सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी, हमने चार सलाइं बना लिए स्कnoxious only यह ँना डिया है वाइट कलर लगाईगे यह वाय अब यह वालग फंदे बूंडेटेंगी धीक की फिर तीन फंदे ऐसे उतार लेंगे और चोथे फंदे को बुन लेंगे फंदा ऐसे उतार लिया देखे तीन फंदे उतारे और चोथे को हमें बुन लेना है सी तरह से बुनते हुए पूरी सलाई कमप्लीट हम कर लेते हैं हर चोथे फंदे को बुन लेना है कर देखें पूरी सलाई हमने बना कर कम्प्लीट कर ली है अब उल्टी साइड पर आएंगे और यहां से तीन फंदे तो हम बनाएंगे weigh और green को green और एक इस साइड से लेंगे white ते तीन फंदे ग्रीन से यह रिट से उताड लेंगे अब देखें यहां पीउ फंदा green बनेंगे यह और यह तीन फंदे green में बनेगे यह देखे से इस तरह से आजड़, यह हम पोरी शिफ्षा इसालाई इसी तरह से complete कर लेते हैं अब सीधी पूरी शिफाइप फिर represent को हम दिखाएंगे इस तरह से यह देखिए पूरी सलाई हमने बना कर कंप्लीट कर ली है अब उल्टी साइड से इसमें हम फंदे बढ़ाएंगे एक दो तीन चार पांच छे छे फंदे के बाद इस तरह से हम एक जाली बनाएंगे फिर छे फंदे बुन लेंगे फिर एक जाली एक दो तीन चार पांच छे और फिर एक जाली हर छे फंदे के बाद हम एक जाली डाल लेनी है इस तरह से यहां पर हम पूरी सलाई बना कर इसकी कंप्लीट कर लेते हैं फिर आपको दिखाएं ये उल्टी साइड से इसमें हमने फंदे बढ़ाते हुए पूरी सलाई उल्टी बना कर कम्प्लीट कर ली है अब सीधी साइड से पूरी सलाई उल्टी बना लेंगे यह जाली वाला फंदा है इसको भी उल्टा बुन लेना है तो पूरी सलाई हम उल्टी बना लेते हैं फिर आपको दिखाएंगे यह देखे यह उल्टी सलाई हमने बना कर कंप्लीट कर ली है अब उल्टी साइड से इसमें हम फ्रिल बनाना शुरू करेंगे बहुत जादा दूसरे बार बुणेंगे, दो बार बुण लिया एक फंदा अब यह फंदा बुनेंगे, यही से हम वापिस होगे यह फंदआ ऐसे ही उतारना है फर्सट फंदा धागा पीछे करेंगे और इस फंदे को सीधा बुन लेंगे देखिए निकल गया इसको मैं एक बार ठीक कर लूँ यही से हम वापिस हो गए यह फंदा तो ऐसे उतारना है धागा पीछे करेंगे लास्ट वाला फंदा हर बार में सीधा बुनना है यह देखिए फंदा सीधा बुन लिया तो मीवसया सय बोगंगे लाइश्ट वाला फंदा सीधा बोगंगें त्रीद syndrome हो गए सब्सक्राइब को न सका देल्मन बेंगेरी से js 제품 गवग फम्हें से स्थ हच कि 2 Так यहों और सब्सक्राइब प्सक्राइब बरकाल यहां से लacerुआ कि इसाम वापिस होंगे ये फंदा ऐसे उतार लिया एक दो दो फंदे उल्टे उने धागा पीछे किया लास्ट वाला फंदा सीधा ये चार फंदे हो गए अब देखिए उल्टी साइड पर आ गए ये फंदा ऐसे उतारना है एक दो तीन और एक फंदा हम यहां से उतार लेगे तो चार चार फंदे हो गए एक फंदा उतारा चार फंदे बुन लिए टोटल पांच फंदे हो गए यहीं से हम वापिस होंगे ते फर्स फंदा मैसे उतारेंगे दाग अपनी साइड ही रखेंगे ऐक दो तीन पहला फंदा उतारा था तीन फंदे उल्टे गुन लिए चार फंदे हो गए धागा पीछे करेंगे लास्ट वाला फंदा सीधा यह पांच फंदे हो गए हमारे पास यह देखे एक दो तीन चार पांच अब यहां से इनको हम बंद कर देंगे एक, दो, देखे, बंद करने से पहले हम यह जो फर्स्ट फंदा है, इसको हम एक बार और बुन लेगी, यहां से इसके हमें अच्छी शेप देनी है, तो इसको हम एक बार और बुन लेते हैं, यह देखे, इस तरह से, अब यहां से हम फंदों को घटाएंगे, एक, दो, तीन, चार और पांचवा फंदा हम इस फंदे के साथ घटाएंगे, यह देखे, पांच फंदे कम हो गए, इस तरह से फ्रिल बन गई, अब इस फंदे को हम एक बार और बुनेंगे, एक बार, अब देखे, यह फंदा लेंगे, दो फंदे हो गए, यहीं से वापिस ह जाएंगे यह फंदा ऐसे उतारेंगे धागा पीछे लास्ट वाला फंदा सीधा दो फंदे हो गए अब देखिए फंदा ऐसे उतार लिया दो फंदे उल्टे एक दो पांच पांच फंदों की फिल बनानी है अब सीधी साइड पर आएंगे यह फंदा ऐसे उतार लिया एक फ पंदे हो गए अब देखिए यह फंदा ऐसे उतार लिया एक फंदा हो गया दो तीन चार अब यहीं से वापिस होंगे यह फंदा ऐसे उतार लिया दो फंदे उल्टे उने और लास्ट वाला फंदा सीधा चार फंदे हो गए अब एक फंदा में और बढ़ाना है यह फंदा ऐसे उतार लिया एक फंदा हो गया दो तीन चार और पांच वा फंदा ले लेंगे पांच फंदे हो गए यहीं से वापिस होंगे यह फंदा ऐसे उत लिया तीन फंदे बीच के बुन लेंगे और लास्ट वाला फंदा हम सीधा बुनेंगे इस तरह से अब देखे इनको हम घटा देंगे उससे पहले इस फंदे को एक बार बुन लेंगे अब देखिए एक दो तीन चार और पांच वाला फंदा इसके साथ घटा देंगे पांच यह देखिए इस तरह से हम इसके फ्रिल बना लेते हैं फिर आपको दिखाएंगे कि इसके फ्रिल बना कर तैयार कर लिए इस तरह से बड़े ड्रेस भी कंप्लीट हो गई है अब इसको हम थोड़ा सा सील लेते हैं फ्रंट साइट से को इसको उल्टा रखेंगे देखिए यहां से यहां तक इसको हम सीर लेते हैं और देखिए हम कैप भी बनाएंगे दिखा देते हैं आपको यहां पर हमने 18 फंदे डाल लिए कैप के लिए 10 नमबर की ही सलाई पर फंदे टाइट नहीं होने चाहिए फिर हमने तीन सलाईयां उल्टी उल्टी बनाई बोर्डर की ग्रीन कलर से और चोथी सलाई में उल्टी साइड से हमने कलर चेंज कर लिया चार सलाईयां हमने बनाई यह देखिए वाइट से चार और तीन साथ सलाईयां हो गई इसके बाद यह देखिए एक दो तीन तीन सलाइं हमने बनाई औरेंज कलर से तो टोटल हमने आपर दस सलाइं इसकी कम्प्लीट कर ली है अब इसका धागा यहां से कट कर लेते हैं और इस धागे पर सारे फंदे उतार लेते हैं इसको भी हम सीर लेते हैं फिर आपको दिखाएं ड्रेस हमने कर ली है बस आपको एक बात का ध्यान रखना है जैसे हमने यहां पर शुरू में दो बार फंदे बढ़ाए तीसरी बार यहां पर बढ़ाए आप इसमें तीसरी बार फंदे ना बढ़ाए बस यह फ्रील बना ले फंदे नी बढ़ाने हैं मेरे पास इसमें 10-12 फंदे की यार हुई है कि देख सकते हैं तो फ्रेंड्स आप लोग भी बनाए और अपने लड्डू गोपाल जी को तिरंगा जो कलर है उससे ड्रेस बनाकर पहनाए तिरंगे रंगे रंगे रंग दे तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपनी अगली नई वीडियो में जैस्री राधी